Hi guys, welcome to question bank craft. तो आज के वीडियो में घर के वेस्ट सामान का यूज़ करके हम diwali decoration के लिए एक बहुत ही कमाल का डीआईवाई बनाएंगे। और अब तक गाइस इस diwali की सीरीज़ में मैं आपके साथ बहुत सारे वीडियो शेयर कर चुकी हूँ। सभी के थंबनेल्स मैंने स्क्रीन पर शो कर दिए हैं एंड लिंक्स आपको डेफिनेटली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। सो मेक श्योर कि उन वीडियोस को भी आप ज़रूर देखना। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं आज के वीडियो के साथ। तो आज मैं आपको बहुत ही सुंदर से शुभ लाभ बनाना सिखाऊंगी, जिन्हें बनाने का तरीका बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट है। तो ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले कार्डबोर्ड के पीस पर एक ऐसा फिगर ड्रॉ करके कट किया है और इसको मैं कॉटन के फैब्रिक से कवर करूँगी। तो यहाँ पे मैं दो कॉटन के फैब्रिक्स इसके ऊपर अप्लाई करूँगी, क्योंकि मैं नहीं चाहती हूँ कि कार्डबोर्ड किसी भी तरीके से नज़र आए। तो यहाँ पे मैंने दो लेयर्स अप्लाई किए हैं इसके ऊपर। एक को मैंने बाउंड्री से ही कट कर दिया था और दूसरे को मैं बैक साइड पे फोल्ड भी कर रही हूँ कट करके, ताकि जो कार्डबोर्ड है उसकी कॉर्नर पे बहुत ही अच्छी सी फिनिशिंग आए। ये देखिए कॉर्नर से काफ़ी अच्छा लग रहा है ये। अब नेक्स्ट यहाँ पे मैं अपना सिल्वर वाला गोटा यूज़ कर रही हूँ। गाइस दो लेयर्स लगाने का ये रीज़न है क्योंकि सिंगल लेयर से जो कार्डबोर्ड है वो टॉप सरफेस से काफ़ी ज़्यादा विजिबल हो रहा था। तो मैंने सोचा अगर मैं दो लेयर्स लगा दूंगी तो टॉप सरफेस से सिर्फ पिंक पिंक ही नज़र आएगा, पीछे का जो ब्राउन वाला पार्ट है कार्डबोर्ड का वो नहीं दिखेगा। इसलिए आपको भी मैं यही सजेस्ट करूँगी। अब यहाँ पे मैंने सिल्वर वाले गोटे को इस तरीके से अप्लाई किया, जैसे आपने वीडियो में पूरा प्रोसेस देखा। अब इसके बॉटम पे ये पर्ल वाली लेस को स्टिक कर देंगे। एंड अब बारी आती है बैंगल को यूज़ करने की, जिसके लिए मैंने येलो कलर का वूल लिया है और इसका काफ़ी लंबा सा पार्ट मैंने यहाँ पे कट कर लिया है, इसको डबल कर लिया है। इसका ये लूप यहाँ पे इस तरीके से डालेंगे, फिर इसके दोनों एंड्स को इसमें से पास आउट करके नीचे की तरफ खींच देंगे इसको, और फिर ये यहाँ से ऐसे करके कनेक्ट हो जाएगा। अब बस इसी के बाद आपको कुछ नहीं करना है, इसको कवर करना स्टार्ट करना है। प्रॉपरली बैंगल को आप कवर करिए। और हाँ गाइज़, एक और ज़रूरी बात, मेरा एक और यूट्यूब चैनल है easy day to day life, जिस पर भी आर्ट एंड क्राफ्ट रिलेटेड मैं बहुत ही interesting and unique content upload करती हूँ। diwali के भी करंटली वहाँ पे दो वीडियोस अपलोडेड है और हर वीडियो में दो या तीन डीआईवाईज मैंने शेयर किए हैं। उस चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सो मेक श्योर आप उसको भी चेकआउट ज़रूर करिएगा। अब यहाँ पे मैंने यही एंड वाले पार्ट को पूरा कट नहीं किया, मैंने इसको इसके साथ ही ऐसे जोड़ दिया और बाकी जो मुझे डिज़ाइन बनाना था वो मैंने वूल को अलग से लेके बना दिया है। सेम इसी तरीके से वूल को स्टिक कर देंगे। अब यहाँ पर मैंने कार्डबोर्ड का छोटा सा सर्कल लिया है, जिसे पर्पल कलर से मैं अच्छे से पेंट करूँगी। पेंट करने के बाद इसके किनारे पे ब्लू पेंट से डॉट्स बनाएंगे और अब एकदम ही पतले ब्रश का यूज़ करके मैं इसके ऊपर शुभ लाभ लिखूँगी। तो यहाँ पे मैंने शुभ लिख दिया है और बाकी जो रिमेनिंग पार्ट है उसको मैं ग्रीन पेंट से पेंट कर रही हूँ, जस्ट इसको थोड़ा और कलरफुल बनाने के लिए।
इसको इसके टॉप पे स्टिक करने के बाद बेस के साथ कनेक्ट करेंगे। और अब यहाँ पे मैंने कतली शेप के मिरर्स लिए हैं जिससे मैं बैंगल वाले पोर्शन को डेकोरेट करने वाली हूँ। इसको मैं सिंपल यहाँ पे फेविकॉल का ही यूज़ करके डेकोरेट कर रही हूँ। और अब गाइज़ यहाँ पे हमें कुछ लटकन्स बनाने हैं शुभ लाभ के साथ कनेक्ट करने के लिए, जिसके लिए एक लटकन के लिए मैंने ये वुड का जो पैरेट था वो लिया है और इसके साथ गोल्डन कलर के मोती मैं अटैच कर रही हूँ। इसकी जगह पे आप पॉम पॉम भी यूज़ कर सकते हैं, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप ही इसी तरीके का कुछ यूज़ करें। मैंने यहाँ पे पॉम पॉम सिंपल बीड्स के हैंगिंग और पैरेट एंड बीड्स सब कंबाइन यूज़ किया है। जैसे यहाँ पे देखिए ये पैरेट और बीड्स, उसके बाद प्लेन बीड्स और ये पॉम पॉम और बीड्स, ये सब मैंने इकट्ठा यूज़ किया है। और जस्ट इसको टर्न करेंगे, इसके बैक साइड पे मैंने फेविकॉल को अप्लाई कर दिया है और मैं एक एक करके सारे लटकन्स को कनेक्ट करके बैक साइड पे बुकरम को अप्लाई करूँगी। एंड फाइनली ये बहुत ही सुंदर से एक हमारे शुभ लाभ के हैंगिंग्स बन के तैयार है। इसको स्टिक करने के लिए आप इसके बैक साइड पे रिबन का पीस कनेक्ट कर सकते हैं या फिर डबल साइडेड फोम टेप का यूज़ करके इसे वॉल पे स्टिक कर सकते हैं। आई होप आज का ये easy and quick DIY आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care. Thanks for watching.